हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? जल्दी से आ जाइए Tap2Crack के प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। मैं आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। तो जल्दी से फटाफट सेशन को ज्वाइन कर लीजिए और मुझे बता दीजिए मेरी आवाज आप सभी के कानों तक पहुँच रही है। Am I audible and visible to everyone out there? तो फटाफट सेशन को ज्वाइन कर लीजिए और मुझे बताइए मेरी आवाज आपके कानों तक पहुँच रही है या नहीं। Tap2Crack आपका स्वागत करता है। टैप करो, एग्जाम क्रैक करो। तो गाइस जल्दी से आ जाइए, जल्दी से आ जाइए। ओके गाइस, तो <clears throat> सभी लोग आ जाइए। चलिए सेशन को हम शुरू करते हैं। जैसा कि आपको पता है CDS 2 2024 का शौर्य फाउंडेशन कोर्स का जो ऑलरेडी स्टार्ट हो रहा है 22 फरवरी हो चुका है। वैलिडिटी जिसकी 1 ईयर है, इसका प्राइस है 3499। एंड गाइस CDS OTA 2 2024 का शौर्य फाउंडेशन कोर्स जो कि स्टार्ट हो चुका है 22 फेब, इसकी वैलिडिटी है एक साल यानी कि 1 ईयर, जिसका प्राइस है 2499। CDS का maths special life foundation course batch है जो कि स्टार्ट हो चुका है 23 फेब यानी कि आज से, इसकी वैलिडिटी है एक साल, which is available to you at the price of 2499 rupees. इसके की फीचर्स हैं कि आपको live classes, notes, topic wise, topic wise practice sheet मिलेगी, PYQs will be available to you and the test series are also there. तो ये हमारी टीम है जो आपको पढ़ाएगी। CDS का 2024 का, CDS 1 2024 का रिकॉर्डेड बैच जो है, जो स्टार्ट हो चुका है 5 फरवरी से, जिसकी वैलिडिटी टिल एग्जाम है, वो आपको only at the price rupees triple nine में मिल रहा है। और CDS OTA 1 2024 का recorded batch starting from fifth Feb, validity until 1 year और टिल एग्जाम सॉरी, और ये प्राइस है आपका 749 रुपीज में। चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। Hi Kanaklata, good morning, good morning, keep joining. जल्दी से सभी लोग सेशन को ज्वाइन कर लीजिए और मुझे बताइए मेरी आवाज आप सभी के कानों तक पहुँच रही है या नहीं। तो गाइस CDS 1 2024 के लिए आपके लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज आ रहा है, सिलेक्शन का गुरु मंत्र जो आपके लिए लेकर आ रहा है। तो कुछ ना कुछ तो आ रहा है और आपको उसके लिए करना पड़ेगा इंतजार। तो मैं बताती हूँ कब तक आपको इंतजार करना पड़ेगा।
यहाँ पर आपको एक डेट दिख रही है 29 फरवरी एट 4 पीएम। तो 29 फरवरी 4 बजे आपके लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज आ रहा है, स्पेशली वो जो CDS 2024 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। और गाइस यकीन मानिए आप सभी लोग इस सेशन को ज्वाइन करिएगा और ये बहुत ही बड़ा सरप्राइज है अब तक का हमारी तरफ से आप सभी लोगों के लिए। हेलो कुसुम, कीप ज्वाइनिंग। नमस्ते नमस्ते, motivation, okay, Ram Ram, keep joining. चलिए चलिए सेशन को आगे बढ़ाते हैं बिना किसी देरी के, बिना किसी विलंब के। एमआईक्यूज की सीरीज को जारी रखते हैं। Cerebellum is the center for reflex coordination and muscular tone. If it is injured, movements become jerky and walk controlled. Movements are shaky and speech defective. Movements are unbalanced or no effect on at all. यदि सेरिबेलम प्रतिवर्ती समन्वय और मांसपेशियों की टोन का केंद्र है, अगर यह घायल हो तो प्रतिवर्ती मतलब जैसे कुछ रिफ्लेक्स कोऑर्डिनेशन होते हैं हमारी बॉडी के, है ना, तो जल्दी से सभी लोग आ जाइए। <laughs> Yes yes yes, good morning, good morning, good morning Anish, then we have Pankaj, motivation. तो आपको ये बताना है कि ऐसा क्या हो जाता है जब सेरिबेलम जो है, सेरिबेलम एक सेंटर है बैलेंस आपकी बॉडी का, अगर मैं बोलूं तो ये इक्विलिब्रियम मेंटेन करता है। बेसिकली ये क्या करता है, ये बॉडी इक्विलिब्रियम मेंटेन करता है। बॉडी इक्विलिब्रियम का मतलब मैं आप लोगों को पहले बता चुकी हूं। बॉडी इक्विलिब्रियम मेंटेन करने का मतलब ये होता है कि आपके बैलेंस को बनाने का कार्य करता है, ठीक है। तो ये बताइए कि अगर ये पार्ट प्रभावित हो जाए तो क्या होगा। Good morning, good morning everyone, good morning Ayush, good morning. <clears throat> तो अगर ये हिस्सा प्रभावित हो जाए हमारे ब्रेन का, है ना, इंजर्ड हो जाए, तो जो मूवमेंट्स होंगे डेफिनेटली ये मूवमेंट्स जो होंगे ये अनबैलेंस्ड होंगे, ठीक है। अ, यहाँ पर एक चीज याद रखिएगा, आप सेकंड और थर्ड में जो है वो कंफ्यूज हो रहे हैं, अगर हो रहे हैं तो बिल्कुल मत होइएगा। सेकंड और थर्ड जो है बेसिकली इसका सही आंसर है ऑप्शन 3। तो मूवमेंट्स जो होती है वो अनबैलेंस्ड हो जाएँगी बॉडी की, because majorly आपकी मूवमेंट्स, आपकी एक्यूरेसी, इन सबको मेंटेन करने का काम इसका है, पोस्चर बनाने का काम है, आपके शरीर का पोस्चर भी यही बनाता है, ठीक है। तो ये जो फंक्शन है ये बहुत ही क्लियरली मेंशन कर रहा है कि सेरिबेलम इस फंक्शन को कंट्रोल करता है, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो सेरिबेलम आपका मिनी ब्रेन होता है, छोटा मस्तिष्क होता है, ठीक है, और ये आपके पश्च मस्तिष्क का हिस्सा है। This is the part of your Hind brain. तो ये आपके पश्च मस्तिष्क का हिस्सा है। Presbyopia is a visual defect caused by, जो प्रेसबायोपिया होता है, प्रेसबायोपिया एक दृष्टि दोष है, ये किसकी वजह से होता है? Elongation of the eyeball, shortened curvature of the eye lens, weakening of the ciliary muscles और gradually increasing the flexibility of the eye lens. तो बेसिकली ये किस वजह से होता है? प्रेसबायोपिया, ठीक है। तो प्रेसबायोपिया का कारण क्या है? चलिए, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन, गाइस मैं आपको बताती हूँ कि जो प्रेसबायोपिया होता है जनरली ये डिफेक्ट होता है ओल्ड एज पे अराइज करता है। This, this is also called old age hypermetropia. तो क्या होता है, उम्र के साथ साथ हमारे शरीर की मांसपेशियाँ कमजोर होने लगती हैं, ठीक है। उम्र के साथ साथ जो शरीर की मांसपेशियाँ होती हैं वो काफी कमजोर हो जाती हैं और, अ, जैसे सिलियरी मसल्स भी एक मांसपेशी है आपकी, स्मूथ मसल है, बेसिकली ऐसी मसल है जिसका आप पर कंट्रोल नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो मसल्स होती हैं इनकी कमजोरी से, वीकनेस से ये दोष उत्पन्न होता है, है ना। सिलियरी मसल्स ही तो तय करती हैं कि लेंस की फोकल लेंथ कैसे एडजस्ट करनी है, ठीक है, जिसे हम कहते हैं अकोमोडेशन, अकोमोडेट करना। अकोमोडेशन का मतलब होता है कि जब आपके सिलियरी मसल्स आपके लेंस की फोकल लेंथ को बदलती हैं तो इसे कहते हैं अकोमोडेशन, यानी अकोमोडेटिंग पावर ऑफ लेंस, ठीक है। तो लेंस का अकोमोडेशन किस पर निर्भर करता है? सिलियरी मसल्स पर निर्भर करता है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। Which one of the following is not a part of nerves? इनमें से क्या तंत्रिका कोशिकाओं का हिस्सा नहीं है? Axons, connective tissues, Schwann cells और स्मूथ मसल्स। इनमें से क्या आप ये कह सकते हैं कि तंत्रिकाओं तंत्र का हिस्सा नहीं है? तंत्रिका मतलब कि होता है आपका न्यूरल सिस्टम्स, नर्वस सिस्टम की अगर हम बात करते हैं। Yes, I will explain in English also, definitely. Uh, axons, connective tissues, Schwann cells और smooth muscles. So please tell guys कि इसमें से कौन सा आपका नर्वस सिस्टम का या नर्व्स का हिस्सा नहीं है, which is not the part of nerves. So here the right answer is smooth muscles because this is the part of muscular tissue. ये मांसपेशी ऊतक का हिस्सा है. This is the part of muscular tissue. And, uh, Schwann कोशिकाएँ जो होती है, कनेक्टिव टिश्यूज डेफिनेटली जो संयोजन, uh, ऊतक होते हैं, कनेक्टिव टिश्यूज हम, आ, हमारे न्यूरॉन्स को भी कनेक्ट करते हैं। So connective tissues are definitely present for creating a connection. लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि यहां पर जो श्वान सेल्स होती हैं, Schwann cells, please listen to me very carefully, this can be a question. This is your neuron, ये आपका न्यूरॉन है। Now you know this is called axon. Axon. Now axon is covered by a sheath called myelin sheath. आपने देखा होगा एक्सॉन के ऊपर एक सफेद रंग का इंसुलेशन होता है। एक्सॉन के ऊपर एक कवरिंग होती है जिसे माइलिन शीथ कहते हैं, माइलिन शीथ, ठीक है। ये कवरिंग क्या करती है, आप सिग्नल को लॉस्ट नहीं होने देती। The covering does not allow signal to lose in the environment. इसलिए ये याद रखिएगा, ये माइलिन शीथ जो होती है ये श्वान कोशिकाओं की बनी होती है। Myelin sheath is formed of Schwann cells. So please remember, यहां पर स्मूथ मसल गलत आंसर होगा, मतलब इसके लिए सही आंसर होगा because this is not the part of nervous system. Yes Prakhar, definitely regularity किसी भी एग्जाम के लिए काफी जरूरी है। तो आप uh, पहली बात तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख लीजिए, मैक्सिमम एग्जाम्स के लिए सबसे इंपॉर्टेंट यही होता है, ठीक है। So here the right answer is smooth muscles. Smooth muscles जो होती हैं, जो चिकनी मांसपेशियां होती हैं, वो मस्कुलर टिश्यू का पार्ट है। It is a part of muscle tissue, that is not the part of neurons, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यानी कि नर्वस सिस्टम का वो हिस्सा नहीं है। Contractile unit of a muscle is called, जो आपकी मांसपेशी होती है उसकी संकुचन इकाई क्या है? What is the contractile unit of muscle? The contractile unit of muscle tissue. एक जो मांसपेशी होती है उसकी सबसे छोटी इकाई जो संकुचन करती है, जो सिकुड़ती है, वो क्या कहलाती है? So the contractile unit of muscle tissue is definitely sarcomere. Sarcomere जो होता है वो मसल टिश्यू का कॉन्ट्रैक्टाइल टिश्यू होता है। कॉन्ट्रैक्शन में जो मदद करता है वो सार्कोमियर होता है, ठीक है। Neuron, nephron is the smallest unit of kidney. जो किडनी होती है हमारी, जिन्हें हम वृक्क कहते हैं या जिन्हें हम गुर्दे कहते हैं, neurons, neurons are the smallest unit of nervous system. आपके तंत्रिका तंत्र का सबसे छोटा, आप कह सकते हैं कोशिका है सबसे छोटी। येलो फाइबर्स ये एक प्रकार के कनेक्टिव टिश्यूज होते हैं। Yellow fibres are called connective tissues, या फिर हम इसे संयोजन ऊतक या संयोजी ऊतक कहते हैं। So please remember this is going to be very very important. So contractile unit, okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। Moving on to the next question, which one of the following statements is correct? इनमें से कौन सा कथन सही है? Which of the following statements is correct?
Urea is produced in the liver, urea is produced in blood, urea is produced from digestion of a starch, it is produced in lung and kidney. तो आपको बताना है कि यूरिया का उत्पादन जो है, बेसिकली सही कथन पर ध्यान देना है। यूरिया का उत्पादन कहाँ होता है? Where is urea synthesized in the body? Okay, so the right answer to this question is urea is synthesized in liver. Urea जो है वो लिवर में सिंथेसाइज्ड होता है। और आपको एक बात बता दूं, यूरिया जो है आ, उसका जनरल फॉर्मूला है NH2CONH2। इसका केमिकल फॉर्मूला है, रासायनिक सूत्र है NH2CONH2। ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है। प्लीज रिमेंबर, ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ये एक कार्बनिक यौगिक है। This is the organic compound, ठीक है। और ये सबसे पहला ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो प्रयोगशाला में बनाया गया था। So this is the first organic compound to be synthesized in to be synthesized in the laboratory. तो प्रयोगशाला में सबसे पहली बार जो ऑर्गेनिक या कार्बनिक आप कह सकते हैं यौगिक बनाया गया वो यूरिया था, ठीक है। और ये भी याद कर लीजिएगा किसके द्वारा बनाया गया था। 1828 में, 1828 में फ्राइडरिक वोलर नाम के साइंटिस्ट ने बनाया था। Friedrich Wohler. So Friedrich Wohler was the scientist who prepared urea artificially, right guys? Urea is very very important. Urea बहुत जरूरी होता है प्लांट्स uh, के लिए, उनकी ग्रोथ के लिए, right? It works as a nutrient for them. Urea provides nitrogen to plants so that they can grow easily, right? हमारी बॉडी के लिए एक वेस्ट है, हमारी बॉडी के लिए एक टॉक्सिन है, एक सेकेंडरी मेटाबोलाइट है जिसकी हमें आवश्यकता नहीं है। We don't want it, right? Which one among the following substances is never excreted out through urine under normal circumstances in any healthy individual? किसी भी इंसान में जो कि एक स्वस्थ इंसान है, यूरिन के द्वारा ये कभी भी बाहर नहीं आता। यदि वो एक स्वस्थ व्यक्ति है तो उसके यूरिन में ये पदार्थ कभी नहीं आएगा। This will never come into the urine of a normal person, a normal healthy individual. फटाफट बताइए। So is it urea, sodium, amino acid और पोटेशियम? ह्यूमन यूरिन के कंपोजिशन क्या है? What is the composition of human urine? तो अगर मैं आपको बताऊं कि ह्यूमन यूरिन जो होती है उसका कंपोजिशन क्या है, सो यूरिन में होता है urea which is approximately 2.5%, water which is 95% of the entire volume, then we have uric acid very less, इसके बाद हमारे पास कुछ प्रोटीन्स होते हैं, क्रिएटिनाइन एंड क्रिएटिन। बेसिकली ये आपके किडनी फंक्शनैलिटी को भी बताते हैं। कभी-कभी डॉक्टर बोलता है क्रिएटिन या क्रिएटिनाइन टेस्ट करना पड़ेगा, right. And, uh, then we have certain ions also. Urine में आयंस होते हैं गाइस, जिनको बाहर निकाला जाता है, like sodium ions, bicarbonate ions, potassium ions. So urine में जो नहीं निकलता है वो अमीनो एसिड है। अमीनो एसिड आपके शरीर का बहुत ही जरूरी, आप कह सकते हैं कि एक पदार्थ है, that is very important substance. Amino acid जो होता है ये प्रोटीन की सबसे छोटी इकाई है और यूरिन के द्वारा किसी भी अमीनो एसिड को बाहर नहीं आना चाहिए। ओके, यूरिन को आउट करने के बाद यूरिन दो तीन घंटे में यूरिन, अ, यूरिया में चेंज हो जाता है। बिल्कुल बिल्कुल, दिस इज ट्रू। क्योंकि क्या होता है कि जब यूरिन बाहर आती है, अ, urine also depends on the amount of diet, कैसी डाइट ले रहे हो, कैसा वाटर इनटेक है, है ना। जब, अ, व्हेन अ पर्सन, मतलब मॉर्निंग में जब पहली बार when a person goes for urination तो वो काफी डार्क कलर की होती है। The reason is because you haven't taken water for, for very long. तो बहुत ज्यादा रात में पानी नहीं पीना चाहिए हमें। We should consume water during daytime more as compared to the night time. तो यूरिन का जो कॉन्सेंट्रेशन है, यूरिन का जो कलर है, ये डिपेंड करता है आपके डाइट पर। It, it depends on your diet. ये सब यूरिन के, कंपोजिशन uh, है। This is the composition of urine, है ना, जिसे हम कहते हैं मूत्र के घटक है ये। तो याद रहेगा सभी लोगों को। यस, अमीनो एसिड प्रोटीन की सबसे छोटी इकाई है। Amino acid is the smallest unit of protein and this should not be excreted out in urine. It is the smallest unit of protein. तो प्लीज ये याद रखिएगा सभी लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next question. Neutrophils and lymphocytes originate from. Neutrophils and lymphocytes originate from. जो हमारी न्यूट्रोफिल्स होती हैं या लिम्फोसाइट्स होती हैं, ये कहाँ से जन्म लेती हैं? From where do they originate? They originate from kidney tubules, spleen, bone marrow और लिम्फ नोड। ये वृक्कीय नलिका से, तिल्ली से, अस्थिमज्जा से या लसिका पर्व से निकलती हैं। So the right answer is, the right answer is option C, bone marrow. जो बोन मैरो होती है हमारी, जब हम बोन मैरो की बात करते हैं यानी अस्थि मज्जा की बात करते हैं, गाइस प्लीज रिमेंबर, थोड़ा सा यहाँ पर आप लोगों को एक बात समझानी है, उसको ध्यान दीजिएगा। जो हमारी बोन मैरो होती है, बोन मैरो, अ, हड्डियों के अंदर जो गाढ़ा रक्त होता है, अ, this is the very thick blood present inside the bones. हमारी बोन्स सॉलिड होती है, हमारी बोन्स खोखली नहीं होती हैं चिड़िया की तरह। Our bones are very solid. हमारी बोन्स जो होती हैं वो काफी अंदर से सॉलिड होती हैं, उसमें बहुत थिक ब्लड होता है जिसे हम मैरो कहते हैं, अस्थि मज्जा कहते हैं। प्लीज रिमेंबर कि बोन मैरो जो होता है उसमें आपके सभी सेल्स बनते हैं, आरबीसीज, डब्ल्यूबीसीज, प्लेटलेट्स। आपकी सभी कोशिकाएँ, रक्त कोशिकाएँ जो है बोन मैरो यानी अस्थि मज्जा के अंदर बनती हैं। अब अगर हम इम्यूनिटी की बात करते हैं, when we talk about the immune system, यदि हम अपने प्रतिरोधक तंत्र के बारे में बात करें तो हमारे इम्यून सिस्टम, इम्यूनिटी की जो कोशिकाएँ होती हैं, they are white blood cells. आपके श्वेत रक्त कोशिकाएँ आपके इम्यूनिटी को बनाती हैं और आपके इम्यूनिटी में टी सेल्स भी आती हैं और बी सेल्स भी आते हैं। So you need to pay attention over here. आपको यहाँ पर एक बात याद रखनी है that T cells and B cells are major players of immunity in the body. ये आपके शरीर की इम्यूनिटी के लिए सबसे जरूरी कोशिकाएँ हैं। They are the major players. मैं ये कहूँगी कि सबसे बड़े खिलाड़ी हैं आपके प्रतिरोधक तंत्र के, इम्यून सिस्टम के। अब क्या होता है, ज-, ये सभी कोशिकाएँ जन्म लेती हैं कहां पर? बोन मैरो में। अब कोशिकाओं को हमने क्यों डिवाइड करा है, why we are calling it as T cells और बी सेल्स? Because T cells जो होती हैं ये कहां पर जाती हैं? अगर हम बात करें टी सेल्स की, इनको टी नाम क्यों दिया गया? बोन मैरो से निकलकर ये थाइमस में आती हैं। थाइमस आपका सेकेंडरी ऑर्गन है जहाँ पर ये क्या करती हैं, डेवलप करती हैं, अपने काम को सीखती हैं, ट्रेंड होती हैं। देखिए कोई भी सेल बॉडी में ट्रेनिंग के बिना अपना काम नहीं कर सकती। There has to be a training, there has to be a training, right? A cell needs to learn its work. Okay, a cell needs to learn its work, so it has to be trained. So where it is trained, it is trained in thymus. So when the cells, they, they, they are born in bone marrow, but they migrate to thymus for getting developed, the cells are called as T cells in future. But when the cells, they remained in bone marrow, they learn their work and they, then they come out in circulation, they become B cells in future. Please remember, this is very important. तो कुछ कोशिकाएँ अपने कार्य प्रणाली को सीखने के लिए बोन मैरो यानी अस्थि मज्जा से निकलकर थाइमस की तरफ बढ़ती हैं और वहाँ पर वो अपने कार्य को सीखती हैं और फिर वो रक्त में आती हैं और वो टी सेल्स कहलाती हैं। यदि वो बोन मैरो में ही रहकर अपने कार्य को सीखती हैं और फिर वो ब्लड में आती हैं तो वो बी सेल्स बनती है फ्यूचर में। एक बात याद रखिएगा, ये पेपर में आ चुका है कि कौन सी सेल एंटीबॉडी बनाती है, तो एंटीबॉडी बनाने वाली कोशिकाएँ होती हैं B cells. A mature B cells form antibody. A mature B cells form antibody. Okay. <clears throat> Glucose is the best source. Yeah, true. Glucose जो है वो best source है, uh, Jagriti. This is the, uh, quickest source of energy that you get, right?
Okay. Now the next question is, which of the following diseases in humans can spread through air? मानवों में निम्नलिखित में से कौन सा एक रोग वायु द्वारा फैल सकता है? डेंगू, ट्यूबरक्यूलोसिस, एचआईवी एड्स या गोइटर यानी घेंगा। तो ये हवा से फैलता है। Please answer the question. तो the right answer over here is it is tuberculosis. Very good. TB, tuberculosis spreads through air. TB हवा से फैलता है। Causal organism is Mycobacterium tuberculosis. Mycobacterium genera का ये बैक्टीरिया है जो ये बीमारी फैलाता है। It is called Mycobacterium tuberculosis. ठीक है guys, there are two types of tuberculosis. दो तरह के टीबी होते हैं, एक होता है लेटेंट टीबी, लेटेंट टीबी और एक होता है एक्टिव टीबी। एक्टिव के सिम्टम्स दिखते हैं, इसके लक्षण दिखते हैं पेशेंट में, लेकिन लेटेंट टीबी के लक्षण दिखते नहीं है। So there are two types of tuberculosis, one is latent and the other is active tuberculosis. ठीक है, और एक पर्सन की, एक पेशेंट की नीड के हिसाब से उसे दवाइयां दी जाती हैं। So we can't use you know the general medicine on all. तो हम हर पेशेंट के बॉडी वेट और हर चीज को देखते हुए जो मेडिसिन है वो दी जाती हैं। So every person has different you know level of infection in the body, उस हिसाब से मेडिसिन जो है वो दी जाती हैं। So here the right answer is tuberculosis. Tuberculosis हवा से फैलता है, इसका बैक्टीरिया हवा में रह सकता है। ड्रॉपलेट इन्फेक्शन जो होता है, ड्रॉपलेट्स मतलब खांसने से, छींकने से ये दूसरे के शरीर में प्रवेश कर सकता है। This can transfer to another human through droplet infection, through sneezing, through coughing. ठीक है, Dengue is caused by vector. Dengue जो है वो वेक्टर यानी वाहक के द्वारा फैलता है। तो डेंगी मच्छर का वाहक है एडीज, सॉरी डेंगी का वाहक है एडीज मच्छर, राइट। सो एडीज मच्छर जो है वो डेंगी के लिए रिस्पॉन्सिबल है। डेंगी इंग्लिश में कहते हैं, डेंगू हिंदी में कहते हैं। ठीक है, एचआईवी, एचआईवी हवा से नहीं फैलता, कांटेक्ट से फैलता है। ये कांटेक्ट या संपर्क से फैलता है, और वो भी कैसा संपर्क, डायरेक्ट। सो एचआईवी और AIDS can only transmit through contact. Goitre ये मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है। Goitre is a metabolic disorder, this can not be transferred by any means. तो शरीर में यदि कोई कमी आती है तो उससे ये ट्रांसफर हो सकता है। Okay, हाँ Shreyansh, you are right, because people who are engaged in different kind of, आप कह सकते हैं कि uh, कुछ कुछ ऑक्यूपेशनल डिजीजेस भी होती हैं। Great, very good. So I think this is clear, right? <clears throat> Guys please don't do unnecessary messages, right? Unnecessary chat मत करिए। There should be a very you know genuine chat, okay? तो this is clear. So dengue इसका वाहक होता है, वेक्टर होता है, ये वाहक के द्वारा दूसरे को प्रभावित करता है। एडीज मच्छर होता है, okay. And tuberculosis is caused by mycobacterium. HIV जो है ये वायरस के इन्फेक्शन uh, से होता है, एचआईवी वायरस के इन्फेक्शन से होता है, right. And goitre is the metabolic disorder, ये मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, this is the pathogen mycobacterium tuber, कुछ बुक्स में ट्यूबरक्यूली लिखा होता है, कुछ में ट्यूबरक्लोसिस लिखा होता है। माइकोबैक्टीरियम इसका जीनस है, this is the genus and this makes the species. मैं आपको एक और बात बता दूँ गाइस, हो सकता है एग्जाम में आपको सिर्फ जीनस दिया जाए, स्पीशीज ना दी जाए, क्योंकि examiner is more smarter than you. उसको ये पता है कि स्पीशीज दूँगा तो you will be able to find it out कि इसका आंसर ये होगा, right. So they might give you genus not the species, okay. चलिए आगे बढ़ते हैं। Which one among the following cattle breeds produces the highest amount of milk? इनमें से कौन सी कैटल, कैटल में आपका दोनों आ जाते हैं, गाय भी और भैंस भी, तो इनमें से कौन सी एक पशु नस्ल दूध का सर्वाधिक मात्रा में उत्पादन करती है? Brown Swiss, Holstein, Dutch belted और ब्लैरकॉप। तो जल्दी से <clears throat> बताना है आपको कि इनमें से सबसे ज्यादा मात्रा में कौन प्रोड्यूस करता है milk, which breed. So here the right answer is Holstein. जो होल्स्टीन होती है ये <clears throat> सबसे ज्यादा प्रोड्यूस करती है इन सभी ऑप्शंस में। तो इसका जो पर डे मिल्क प्रोडक्शन है वो है लगभग 25 litres. So it makes 25 litres of milk per day, right. Brown Swiss जो है it produces approximately 19 to 25 litres, I mean 25 जो है ये इसका मैक्सिमम लेवल है, पर इसका बेस है लाइक like इतना तो ये बनाएगी, ठीक है। देन डच बेल्टेड जो है it makes approximately 5 gallons की अगर हम बात करें, uh, 18 to 19, 18 to 19 kgs of milk. And Blaarkop जो होती है, uh, अगर हम इसकी बात करते हैं तो ये भी अप्रोक्सीमेटली 15 टू 18 लीटर्स प्रोडक्शन देती है, 15 टू 18 लीटर्स प्रोडक्शन देती है, ठीक है। अगर बेस्ट इंडिजिनस ब्रीड की बात करते हैं, if we talk about best indigenous breed, indigenous का मतलब होता है इंडियन ब्रीड, इंडियन मतलब तो इंडिजिनस का मतलब हो गया कि जो हमारी इंडियन ब्रीड है, तो the best Indian breed is Sahiwal, जो लगभग 6000 kilo, sorry 2000 to 3000 litres milk देती है एनुअली। ये इंडिजिनस है, देसी ब्रीड है जिसे हम देसी कहते हैं, right, very good. Sahiwal is the indigenous breed. और याद रखिएगा ये जो ब्रीड है ये सबसे ज्यादा कहां कहां पाली जाती है। The breed actually exist in the states of Punjab, Punjab, Haryana, UP, Uttar Pradesh, MP, Madhya Pradesh, ठीक है, एंड राजस्थान। तो ये जो साहिवाल ब्रीड है ये सबसे ज्यादा आपको इन स्टेट्स में मिलेगी। This is the indigenous breed, ये इंडियन ब्रीड है जिसे आप देसी ब्रीड भी कह सकते हैं। Okay, understood, right. Among the following animals choose the one which is not an insect. निम्नलिखित जानवरों में से उस जानवर को चुने जो कीट नहीं है। स्पाइडर, स्कॉर्पियन, टेपवर्म या माइट। माइट का एक फॉर्म होता है जैसे कि दीमक होती है। यस, चलिए। Which one of the following is not the insect? इनमें से कौन एक इंसेक्ट नहीं हो सकता? स्पाइडर, स्कॉर्पियन, टेपवर्म और माइट। तो गाइस इसका सही आंसर है option C tapeworm, because tapeworm जो होता है ये हेलमिंथ है, ये कीड़ा है। आई मीन, uh, छोटे छोटे कीड़े हैं जो दिखते भी नहीं है शायद। अगर आपको पता हो, uh, एक, uh, एक वर्म होता है जिसे हम कहते हैं टीनिया सोलियम। टीनिया सोलियम ये एक बीमारी पैदा करता है, टीनियासिस कहते हैं इसे। Taenia solium, it causes a disease called taeniasis. अब क्या होता है कि ये जो टेपवर्म होता है, this is a kind of tapeworm. तो ये क्या होता है, जैसे अनकुक्ड मीट, अगर, अ, मांस अच्छी तरह से नहीं पका है या अन, अ, प्रॉपरली कुक्ड पोर्क नहीं है, पोर्क होता है, अ, पिग का मांस, तो जब ये लोग खाते हैं तो उसके थ्रू ये शरीर में पहुँच जाता है और ये इन्फेक्शन पैदा कर देता है। ये वर्म मरता नहीं है, कीड़ा होता है। ये क्या करता है, ये शर-, जैसे कि हो सकता है कि मीट के अंदर इसने क्या हो, ये हो, ये वर्म हो, इसने अंडे दे दिए, और हो सकता है कि वो मीट कुक किया गया हो और उसके अंडे मरे नहीं हो, तो ये क्या है, इंसान के शरीर में पहुंचेगा, अंडे हैच हो जाएँगे और फिर वहाँ पर ये कीड़े जो हैं वो बॉडी में इन्फेक्शन पैदा करना शुरू कर देंगे। It's also parasite.
ठीक है, क्लियर है, याद रखिएगा। और बाकी सब जो है वो आर्थ्रोपोडा के मेंबर हैं, चाहे स्पाइडर हो, बिच्छू हो, स्कॉर्पियन हो, या फिर माइट, माइट मतलब जैसे कि दीमक, दीमक फैमिली जो होती है, ये सब आर्थ्रोपोडा के मेंबर हैं। आर्थ्रोपोडा इंसेक्ट का फाइलम है जिसमें सारे इंसेक्ट्स आते हैं, ठीक है। Okay, it it can be acid reflux. Ruma, कभी कभी होता है कि हमारे पेट में ज्यादा एसिड बनता है तो एसिड रिफ्लेक्स होता है, मतलब ऊपर को लौटता है, या ज्यादा खाना खा लेते हैं अगर हम कभी कभी तो भी एसिड रिफ्लेक्स कॉज हो सकता है, ठीक है। चलिए, हाँ, ऑर्थ्रोपोडा में इंसेक्ट्स आते हैं, ओके। चलिए, next is people suffering from anorexia nervosa. This question has been asked in CDS 1 2014. Anorexia nervosa नामक बीमारी से पीड़ित लोगों के साथ क्या होता है? एनोरेक्सिया नर्वोसा, जल्दी से बताइए। <clears throat> अरुचि तंत्रिकांश से पीड़ित लोगों में क्या हो सकता है? डेवलप पैरालिसिस, उनमें अंगघात विकसित हो सकता है, शो पुअर रिफ्लेक्सेस, उनमें मंद प्रतिवर्तता हो सकती है, कैन नॉट स्पीक प्रॉपरली, वे सही तरह से नहीं बोल पाते, eat very little and fear gaining weight. So anorexia nervosa एक कंडीशन होती है जिसमें इंसान को वजन गेन करने का डर होता है, तो वो कभी भी वजन को गेन नहीं करता है, मतलब उसको हमेशा ये रहता है कि मेरा वजन बढ़ जाएगा। तो, uh, those people they, they do, uh, eat very less, वो हमेशा फास्टिंग करते हैं, दे डू फास्टिंग, वो हमेशा व्रत रखते हैं, डाइटिंग करते हैं, ठीक है। They do not eat proper because they have a phobia of getting, uh, of gaining weight, तो उनको लगता है कि उनका वजन बढ़ जाएगा। Okay, so this is weight gain. Okay, please remember, so these people avoid eating meals. Okay, चलो, moving to the next question, match list 1 and list 2. Guys, code ये है, कोड के चार ऑप्शंस यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे एंड ये आपको मैच करना है। A pancreas cortisol, B pituitary vitamin, C adrenal thyroid stimulating hormone और किडनीज 4 ग्लूकेगॉन। तो आपके ये जो कोड्स हैं, ये क्योंकि नीचे आ नहीं रहा था पूरा इसलिए कोड्स यहाँ पर लिखे हैं। This question has been asked in CDS 1 2024, sorry 2014, 2014, 2014 में ये क्वेश्चन आया है। So be quick and answer the question. तो पैंक्रियास जो है वो आपका बनाता है ग्लूकेगॉन, ए का होगा 4, ए का होगा 4।
So A will be 4, pancreas will be glucagon. Pancreas से निकलता है ग्लूकेगॉन हार्मोन और ग्लूकेगॉन आपके रक्त में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ाता है। So it elevates the level of glucose in blood. Pituitary gland produces thyroid stimulating hormone. So B का होगा 3. So the right option will be A. 4 3 1 2. A will be the right option. Uh, because आपका, uh, जो पिट्यूटरी होता है वो TSH प्रोड्यूस करता है, थायराइड ग्रंथि को उत्तेजित करने वाला, एड्रीनल कॉर्टिसोल प्रोड्यूस करेगा। एक minute, C will be producing 1, C जो होगा वो 1 होगा। A4, B3, C1 और D2. I guess, uh, ठीक है। किडनी से विटामिन डी बनता है, किडनीज में विटामिन डी बनता है, ठीक है। अ, अगर क्रिएटिनाइन ज्यादा हो तो कहीं ना कहीं कोई किडनी इशू, अ, डेफिनेटली है, ठीक है प्रथम। तो क्रिएटिनाइन की कॉन्सेंट्रेशन जो होती है वो किडनी की फंक्शनैलिटी को बताती हैं। So please remember option A, I think option A will be the right answer. अब मैं आपको इसके ऑप्शंस थोड़ा सा समझा देती हूँ, ये याद रखिएगा। पैंक्रियास से निकलता है आपका glucagon hormone. Guys glucagon alpha cell secrete करती हैं और इसका काम होता है ब्लड के ग्लूकोज लेवल्स को बढ़ाना। सो ब्लड ग्लूकोज लेवल्स को ये क्या करता है, एलिवेट कर देता है, ठीक है। It increases the glucose levels of blood. Now pituitary gland आपका एक सिग्नल की तरह काम करता है, पिट्यूटरी मास्टर ग्लैंड है, it produces TSH hormone, thyroid stimulating hormone. और टीएसएच हार्मोन जो होता है ये थायराइड ग्रंथि को उत्तेजित करता है, it stimulates the thyroid gland और थायराइड ग्लैंड से निकलते हैं थायराइड हार्मोन्स, राइट। देन आपके जो किडनीज होती हैं, किडनीज आपकी विटामिन डी को बनाती हैं। विटामिन डी जो है वो किडनी में बनता है, प्लीज रिमेम्बर। आपकी बॉडी के लिए विटामिन डी जो है वो किडनी बनाती है। And then we have adrenal gland. Adrenal gland जो है वो किडनीज के ऊपर पाया जाता है और एड्रीनल ग्लैंड से एक हार्मोन निकलता है कॉर्टिसोल। और कौन से हिस्से से निकलता है? एड्रीनल कॉर्टेक्स से निकलता है। और कॉर्टिसोल जो होता है ये आपके ब्लड में, ये आपकी बॉडी में स्ट्रेस को कंट्रोल करता है, तनाव को कंट्रोल करता है। So this is a stress regulating hormone. So please remember this is a stress regulating hormone. Ma'am blood sugar ज्यादा हो तो उसे किडनीज भी अफेक्ट करेंगी? बिल्कुल करेंगी। देखिए जब हमारे ब्लड में शुगर बढ़ता है, हमारे ब्लड की विस्कोसिटी बढ़ती है, विस्कस हो जाता है ना, गाढ़ा हो जाता है। आप पानी में चीनी घोलते जाएँगे तो पानी गाढ़ा हो जाएगा, it will become, you know, it becomes a syrup.
उसी तरह से जब ब्लड में शुगर या ब्लड में सॉल्ट या you know the density increases. अब इस पर्टिकुलर केस में क्या होगा, जो आर्टरीज होंगी उसमें से ब्लड जब बह रहा है, ऑलरेडी वो हाई प्रेशर में है, टर्ब्यूलेंट फ्लो होता है ब्लड का। आपको पता है कि एक स्ट्रीमलाइन फ्लो नहीं होता हमारी बॉडी में, it's a turbulent flow, it's a jerky flow. Bar bar blood जो है उसका जो प्रेशर है वो चेंज होता है, प्रेशर कांस्टेंट थोड़ी रह-, रहता है। तो इस वजह से क्या होता है कि जो आर्टरीज होती है, आर्टरीज की वॉल डैमेज हो सकती है अगर ब्लड का प्रेशर एक्सीड हो जाए beyond a certain value. So always remember the flow of blood in the body is not streamlined, it is turbulent. क्योंकि आप जानते हैं कि ये सारे फैक्टर्स, ये सारे पैरामीटर्स कंट्रोल नहीं करे जा सकते। ठीक है, क्लियर है सभी लोगों को? आप एकदम से उत्तेजित हो गए, आपका बीपी बढ़ गया, आप एकदम से, अ, कुछ ऐसा काम कर रहे हैं। अब मैं आपको एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल दूं, अ, जब आप बहुत कॉन्सेंट्रेशन, कॉन्सेंट्रेशन से कोई काम करते हैं तो आपका बीपी बढ़ जाता है। जैसे, अ, एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है कि जब आप नोट गिनते हैं, ठीक है, तो आप नोट गिन रहे हैं, गिनने में लगे हैं और किसी ने आपको डिस्टर्ब कर दिया, तो क्या होगा, आपका बीपी ऑलरेडी एलिवेटेड है क्योंकि आपसे गलती नहीं होनी चाहिए, मैनुअली आप नोट गिन रहे हैं तो बीपी बढ़ा रहे हैं अपना, ठीक, और अचानक से आप 98 पे पहुँचे और किसी ने बोल दिया कि अरे सुनो जरा, तो क्या होगा, 98 का 99 गिना या 97 गिना, फिर से गिनना शुरू कर देंगे। So this can become a problem, right? So blood pressure जो है वो बढ़ता है, ठीक है, क्लियर? जल्दी से बोलो। तो बीपी हमेशा एक सा नहीं रहता, कुछ बातें सुनकर आप उत्तेजित हो जाते हैं, ठीक। तो एग्जाम्पल मैंने आपको दिया, ये आपको हमेशा याद रहेगा, सो ऑलवेज रिमेम्बर। चलो, what causes dough? Dough जो होता है, a mixture of water and flour to rise when yeast is added to it. जो आटा होता है, आटे में जब आप पानी मिलाते हैं और उसमें जब खमीर मिलाते हैं, अ, ईस्ट जिसे कहते हैं, एक प्रकार का फंगस है, जब आप इसको मिलाते हैं तो ये मिक्सचर फूल जाता है कुछ देर में रखने के बाद, है ना। तो ये याद रखिएगा। <clears throat> ओके ग्रेट। तो आपको ये याद रखना है, ईस्ट मिलाने पर गुथे हुए आटे इत्यादि का मिश्रण के उठने का क्या कारण है। An increase in the temperature, an increase in the amount of substance, an increase in the number of yeast cells or the release of carbon dioxide gas. हाँ, मैं पेप्टाइड वाला बताती हूँ, वेट। तो release of carbon dioxide gas is the right answer for this question guys. यहाँ पर एक प्रोसेस चल रही है, यहाँ पर एक प्रोसेस चल रही है एंड द प्रोसेस इज कि जो आपकी फर्मेंटेशन होती है, एनएरोबिक रेस्पिरेशन होता है, वहाँ पर क्या होता है कि जैसे ईस्ट जो होता है, है ना, ईस्ट हो गया फंगस। अब आप क्या करते हैं, जो फंगस जब रेस्पायर करता है, फंगस रेस्पिरेशन में जाता है, श्वसन प्रणाली होती है, तो वहाँ पर आपका अल्कोहल बनता है और साथ ही साथ कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होता है। ये रिएक्शन इसलिए बतानी जरूरी है क्योंकि मुझे आपको ये बताना है कि जब ईस्ट रेस्पायर करता है तो उसके बाय प्रोडक्ट में CO2 प्रोड्यूस होती है और CO2 जो होती है ये निकल जाती है, इवॉल्व हो जाती है। इसीलिए आपने देखा है ब्रेड हो गए, मफिन्स हो गए, केक्स हो गए, सारे बेकरी आइटम्स जितने भी होते हैं ये सब काफी स्वेल्ड अप होते हैं क्योंकि इसमें से कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। आपको इनके छोटे-छोटे पोर्स भी दिखते हैं। आप घर पे केक बनाते हैं, जब आप उसमें ईस्ट मिलाते हैं तो, अ, आप देखते हैं वो केक क्या करता है। अच्छा, आपने एक चीज और देखी होगी, आप बेकिंग सोडा बहुत से लोग डालते हैं केक बनाते समय, क्योंकि बेकिंग सोडा क्या करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड इवॉल्व करेगा, जिससे आपका केक जो होगा वो फ्लफी हो जाएगा। वो ही नेचुरली हम ईस्ट को डाल के कर रहे हैं, है ना। तो ये बात याद रखिएगा। चलिए, तो ये आपको याद रखना है, very important, this is fermentation. Fermentation के दौरान ऐसा होता है। Now moving on to the next question, which of the following pyramids can never be inverted? इसमें से कौन से पिरामिड्स ऐसे हैं हमारे इकोसिस्टम के ट्रॉफिक लेवल्स में जो कि कभी इन्वर्टेड नहीं हो सकते? They cannot be inverted. Pyramid of biomass, pyramid of energy, pyramid of number या ऑल ऑफ these. जो पिरामिड्स बनते हैं हमारे ट्रॉफिक लेवल्स के, तो कौन सा पिरामिड कभी इन्वर्टेड नहीं हो सकता? It can never be inverted. So here the right answer is कि पिरामिड ऑफ एनर्जी कभी इन्वर्टेड नहीं हो सकता गाइस। जो पिरामिड होता है इस तरह से आप देखते हैं, जैसे कि ये फर्स्ट लेवल हो गया, ये सेकंड लेवल हो गया, ये थर्ड लेवल हो गया, ये फोर्थ लेवल हो गया, तो सबसे नीचे वाला लेवल जो होता है उस पर सबसे ज्यादा एनर्जी होती है, जैसे कि ग्रास। अब घास किसने खाई? ग्रास हॉपर ने खाई। ग्रास हॉपर को किसने खाया? फ्रॉग ने खाया। फ्रॉग को किसने खाया? स्नेक ने खाया, सांप ने खाया। तो 10% का जो लिनमैन्स का 10% लॉ है, तो 10% लॉ ये कहता है कि अगले लेवल तक केवल 10% ही पहुंचेगा, तो केवल 10% ही पहुँच रहा है, ठीक है। तो कहने का मतलब है एनर्जी जो एनवायरनमेंट में लॉस्ट हो चुकी है, जो हमारे पर्यावरण में जा चुकी है, वो वापस कभी नहीं आ सकती। इसलिए एनर्जी का पिरामिड कभी भी उल्टा नहीं हो सकता, जबकि आपका बायोमास का पिरामिड उल्टा हो सकता है, नंबर का पिरामिड उल्टा हो सकता है, हो सकता है, डेफिनेटली हो सकता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। अभिजीत, बायोमास का मतलब होता है कि किसी पर्टिकुलर लेवल पर कितना सारा भोजन अवेलेबल है नेक्स्ट लेवल के लिए। जैसे आपसे बोला जाए कि बायोमास की बात करो तो घास, कंपैरेटिवली घास का जो बायोमास होगा वो अगले लेवल यानी ग्रास हॉपर टिड्डों से ज्यादा ही होगा, है ना। तो अवेलेबल बायोमास जो है वो ज्यादा हो, हो। तो बायोमास होता है कि जितना अवेलेबल है अगले लेवल के लिए, नेक्स्ट लेवल के लिए, दैट इज कॉल्ड बायोमास, मतलब भोजन। ओके, तो उसको हम किलोग्राम्स में या किसी भी, अ, उसमें नाप सकते हैं। बेसिकली हम उसको एरिया वाइज नापते हैं कि एक पर्टिकुलर एरिया में कितना भोजन मौजूद है, राइट। नाउ तो एनर्जी का कभी भी इन्वर्टेड नहीं हो सकता, क्योंकि जो एनर्जी एक बार एनवायरनमेंट में लॉस्ट हो चुकी है वो वापस नहीं आ सकती, ठीक।
इसके बाद moving on to the next question. Next question है, यहाँ पर अगेन आपको मैच करना है, CDS 2 2014 का क्वेश्चन है और ये मैंने जानबूझ के दिया है because ये क्वेश्चन आपका एनिमल किंगडम का है। Ascaris, malarial parasite, house fly और काउ, ये बहुत आसान है अगर आपने थोड़ा सा भी पढ़ा है। मैं आपको लेवल बता रही हूँ कि ये पर्टिकुलर लेवल आता है। प्रथम बायोमास इन्वर्टेड हो सकता है, बायोमास इन्वर्टेड बायोमास के मैं कल क्वेश्चंस आपको लेकर आऊंगी, तब मैं बताऊंगी, एग्जाम्पल से समझाऊंगी, ठीक है, don't worry, ये कंसेप्ट मैं बताऊंगी, इकोलॉजी का कंसेप्ट है, ओके। जैसे इन्वर्टेड नंबर का भी हो सकता है, एक पेड़ है, एक पेड़ पे रहने वाले बहुत सारे जीव हो सकते हैं, है ना, एक पेड़ पर बहुत सारी चिड़िया हैं और चिड़ियों को खाने वाले बहुत सारे वर्म्स हैं, कीड़े हैं, और इन उन कीड़ों को खाने वाले बहुत सारे बैक्टीरिया हैं, ये भी इन्वर्टेड बायोमास हो सकता है, इन्वर्टेड नंबर हो सकता है। सो, देखिए एस्केरिस जो होता है वो आपका नीमाटोडा है, मलेरियल पैरासाइट जो है, जस्ट अ सेकेंड, हाँ, मलेरियल पैरासाइट आपका प्रोटोजोआ है, हाउस फ्लाई आपका आर्थ्रोपोडा है और गाय ममेलिया है। ए का होगा थ्री, बी का होगा फोर, थ्री फोर, सी का होगा टू और डी का होगा one. So I think it is three four two one. Option A perfect, three four two one. Yeast बनता नहीं है, नेचुरली एग्जिस्ट करता है प्रथम। ईस्ट क्या है? फंगस है, खमीर है, वो बनता नहीं है, बनाया नहीं जाता, वो एग्जिस्ट करता है अपने आप, ठीक है, नेचर में यूनिसेल्युलर फंगस है। एक और बात आप लोगों के साथ डिस्कस करनी है, एक क्वेश्चन है, आप लोग कल प्लीज पता करके आइएगा, और क्वेश्चन ये है कि आ, बहुत जरूरी इंपॉर्टेंट मुझे एक बात बतानी है, तो आप सभी लोग रुकिए। तो क्वेश्चन ये है, which fungus is the backbone of bakery industry? जो बेकरी इंडस्ट्री है या ब्रूरी इंडस्ट्री, इसके लिए कौन सी फंगस को सबसे ज्यादा एक्सप्लॉइट किया जाता है बेकरी प्रोडक्ट्स या ब्रूरी प्रोडक्ट्स बनाने के लिए? ब्रूरी मतलब जहां बियर बनती है, ठीक है। अब अब आप लोगों के लिए एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज, CDS 1 2024 लेकर आ रहा है आपके लिए सिलेक्शन का गुरु मंत्र। अब यहां पर कुछ लिखा है फ्री फ्री, ठीक है, तो कुछ तो आ रहा है जिसके लिए आप सभी लोगों को उपस्थित रहना है 29 फरवरी 4 पीएम पर। तो आपके लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज लेकर आ रहा है Tap2Crack का प्लेटफॉर्म, और ये सरप्राइज आप लोगों को कब पता चलेगा? 29 को पता चलेगा, और वो भी कब? 4 बजे। तो कुछ तो आ रहा है, डेफिनेटली आ रहा है, और ये आप सभी लोगों के लिए आ रहा है, ठीक है। चलिए तो गाइज आज के सेशन को हम यहीं पर एंड करते हैं। अ, जैसे कि मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ कि CDS के फाउंडेशन कोर्सेज जो स्टार्ट है ट्वेंटी सेकेंड फेब से, जिसकी वैलिडिटी 1 ईयर है at the price of 3499। CDS OTA 2 2024, the validity for 1 year, 22nd Feb is the start date at the price of 2499। और आपके लिए maths special live foundation course का बैच है जो कि आज से शुरू है 23rd Feb, validity 1 year only at the price of 2499। तो गाइस रिकॉर्डेड बैचेस भी आपके लिए अवेलेबल है। Uh, CDS 1 2024 के रिकॉर्डेड बैचेस एट रुपीज 999 और CDS OTA 1 2024 के at the price of 749। Thank you guys. तो कल हम दोबारा से मिलते हैं इसी क्लास में नए क्वेश्चंस के साथ, आप सभी लोगों के लिए कंसेप्चुअल क्वेश्चंस के साथ। I hope you like the class. So guys kindly share and subscribe our channel if you haven't till yet. Thank you guys, thank you so much, have a great day. Yes, Shreyansh, I'll just, I'll definitely bring the chemistry classes from the, uh, from Monday, okay? Thank you guys, thank you so much.